आटे के दीपक से जुड़े उपाय तो आपने जाने, अब आटे के दीपक से जुड़ी कुछ ज़रूरी बातें और सावधानियां जानते हैं पंडित जी से। बताइए पंडित जी, कौन सी हैं वो ज़रूरी बातें?
देखिए, आटे के दीपक से जुड़ी कुछ ज़रूरी बातें और सावधानियां हैं जो मैं आपको बताने जा रहा हूं। आटे के दीपक के लिए हमेशा ताज़ा आटा ही गूँथें। पहले से गुथा हुआ आटा उसका दिया ना बनाएं। नंबर एक सावधानी। नंबर दो, मिट्टी और आटे का दिया एक बार प्रयोग करने के बाद दोबारा प्रयोग में ना लाएं। चाहे वो मिट्टी की दियली का दिया हो और चाहे आटे का दिया हो, एक बार अगर आपने उसको जला लिया और उसका तेल ख़त्म हो गया तो दूसरी बार उसको आप नहीं जला सकते हैं, दूसरी बार उसका विसर्जन आपको करना पड़ेगा। ये दोनों पवित्र दीपक शुद्ध होते हैं और इनका एक बार ही जलने में प्रयोग करना चाहिए। आटे का दिया घटती और बढ़ती संख्या में जलाया जा सकता है। एक दीप से शुरुआत कर उसे ग्यारह तक ले जाया जा सकता है। जैसे संकल्प के पहले दिन एक, फिर दो, फिर तीन, फिर चार, फिर ग्यारह तक दीप जलाने के बाद दस, नौ, आठ, सात इस क्रम में घटते क्रम में दीपक जलाएं, अनुलोम विलोम क्रम में दीपक जलाएं। मनोकामना दीपक की संख्या पूरी होने से पहले ही पूरी हो जाए तो क्रम को खंडित नहीं करना चाहिए, उसको पूरा करना चाहिए। संकल्प में माने गए दीप पूरे होने चाहिए। किसी भी अच्छे दिन, अच्छे वार के शुभ मुहूर्त और चौघड़िया में आटे का दिया जलाने का प्रण लिया जा सकता है। आटे का दिया बनाना भी बहुत आसान है। आटे में शुद्ध हल्दी मिलाकर उसे गूँथ लें। इसके बाद उसे एक मुखी, दो मुखी, तीन मुखी, चौमुखी रूप दें। दीपक के चारों ओर कलावा बांधें, चाहे तो कुमकुम से दीपक के बाहर और की ओर बिंदिया भी बना सकते हैं। जितना मुखी दीपक आपने बनाया है उतनी ही रुई या कलावे की बत्ती डालें। घी या तेल डालकर अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए दीपक जलाएं। जय मां विंध्यवासिनी।